हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कक्षा 10 हिंदी विषय में खण्डकाव्य जय सुभाष के विषय में। आज हम पढ़ेंगे खण्डकाव्य जय सुभाष। ये खण्डकाव्य लखनऊ, सहारनपुर, बांदा, हरदोई, झांसी और फैजाबाद जिलों जिले के जो छात्र हैं इनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। हर बार आपकी परीक्षा में यहाँ से तीन नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं। बेहतर तैयारी और हंड्रेड परसेंट सफलता के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हम यहाँ से देखेंगे आपकी परीक्षा में दो तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं और आगे भी पूछे जाने की संभावना है। जय सुभाष खंडकाव्य के नायक सुभाष चंद्र बोस का चरित्र चित्रण कीजिए और जय सुभाष खंडकाव्य की कथानक, कथासार या फिर कथावस्तु अपने शब्दों में लिखिए। इन दोनों प्रश्नों में से कोई भी एक प्रश्न आपको परीक्षा में देखने के लिए मिल सकता है। ये दोनों प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और पिछली जो भी परीक्षाएं हुई हैं वहां पर लगातार ये प्रश्न देखने के लिए मिल रहे हैं। तो हम शुरुआत करेंगे इन दोनों प्रश्नों की। हम यहाँ से सबसे पहले देखेंगे सुभाष चंद्र बोस का चरित्र चित्रण। इसमें आप लिखेंगे क्या? यहाँ पर आपसे परीक्षा में ये भी पूछ सकता है, जय सुभाष खंडकाव्य के प्रमुख पात्र का चरित्र चित्रण कीजिए, नायक का चरित्र चित्रण कीजिए, या फिर डायरेक्ट भी प्रश्न बन सकता है सुभाष चंद्र बोस का चरित्र चित्रण कीजिए। पहला पॉइंट होगा यहाँ पर स्वाभिमानी। इसमें आप क्या लिखेंगे? नेताजी सुभाष चंद्र बोस में स्वाभिमान की भावना कूट कूट कर भरी थी। वे अपने देश का अपमान कभी भी सहन नहीं कर सकते थे। छात्र जीवन में भारतवासियों को अपमानित करने वाले प्रोफेसर आटने को चाटे लगा। सभी को स्वाभिमानी बनाने के लिए उन्होंने प्रेरित किया था। यथा स्वाभिमान का परिचय सबको हो निर्भीक दिया था। लो देशापमान का बदला उत्तम कार्य किया था। इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे प्रतिभाशाली। इसमें आप क्या लिखेंगे? नेताजी सुभाष चंद्र बोस बचपन से ही कुशाग्र बुद्धि के छात्र थे। उन्होंने मैट्रिक, एफ ए तथा बी ए की परीक्षाएं प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की थी। इनकी प्रतिभा से इनके गुरुजन बराबर प्रभावित थे। यथा प्रखर बुद्धि से किया उन्होंने सब लोगों को विस्मित, पूर्वाभास प्रगति को देकर किया सभी को पुलकित। ये लिख देंगे आप। इसके बाद क्या होगा? स्वदेश प्रेमी। इसमें आप क्या लिखेंगे? उन्होंने अपना सारा जीवन स्वदेश प्रेम के लिए अर्पित कर दिया था, चाहे जेल में हो, चाहे बाहर, चाहे देश हो, चाहे विदेश हो, हमेशा अपने देश की चिंता लगी रहती थी। हमेशा आप सभी से कहा है, कोई भी चीज़ रटने की अपेक्षा समझने पर ज़्यादा फोकस करिए, ज़्यादा ध्यान दीजिए। होता क्या है, कई बार जो चीज़ें हमें समझ में नहीं आती उनको हम रटने का प्रयास करते हैं, लेकिन इस वीडियो को मुझे लगता है आप एक या दो बार देख लीजिएगा और कहानी के तौर पर समझने का प्रयास करिएगा, मुझे लगता है आपको आसानी से समझ में आ जाएगा।
बहुत ज़्यादा कठिन नहीं होगा। और जितने भी मैंने चरित्र चित्रण बताए हैं, जितने भी खंडकाव्य बताए हैं, उन सभी को मैंने इसी तरह बताया ताकि आपको कहानी के तौर पर समझने में आसानी हो, क्योंकि आपके पास अन्य विषय भी हैं, सभी विषयों को, सभी प्रश्नों को आप रट नहीं सकते, काफ़ी लंबा सिलेबस हो जाता है। इन, इसको मुझे लगता है आप सिर्फ समझने का प्रयास करेंगे। हम शुरुआत करेंगे, आगे देखेंगे। यहाँ पर क्या होगा, जय सुभाष खंडकाव्य का कथानक। इसमें आप क्या लिखेंगे, पहले हम देखेंगे प्रथम सर्ग। आप प्रथम सर्ग में क्या लिखेंगे, जय सुभाष खंडकाव्य श्री विनोद चंद्र पांडे द्वारा रचित वीर रस से परिपूर्ण काव्य है। इसका कथानक सात सर्गों में विभक्त है। आप देख पाएंगे यहाँ पर मैंने सात सर्ग लिखे हैं, इन सभी को मैं अभी आगे बताता रहूँगा। इसमें क्या होता है, नेता सुभाष चंद्र बोस का जो प्रथम सर्ग की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का जो जन्म है तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में हुआ था। इनके पिता का नाम क्या था, जानकी नाथ बोस। सुभाष चंद्र बोस जी बाल्यकाल से ही बुद्धिमान एवं साहसी थे। छात्र जीवन से ही उनकी प्रतिभा का परिचय मिल गया था। मैट्रिक करने के बाद वे भारत के विभिन्न तीर्थों में भ्रमण करने के लिए गए। इंग्लैंड में वे कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से उन्होंने आई सी एफ परीक्षा उत्तीर्ण की। 1918 ईस्वी में कलकत्ता में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। उस समय सुभाष चंद्र ने स्वयं सेवकों की एक टोली तैयार की थी। वे कलकत्ता नगरपालिका के मेयर चुने गए। स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए उन्होंने जुलूस निकाला और जेल गए। नौ माह तक वे अलीपुर जेल में रहे। सुभाष चंद्र जी के कदम क्रांतिकारी थे, जिससे अंग्रेज डरने लगे थे। त्रिपुरी कांग्रेस के अधिवेशन में उन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। उनके अध्यक्षीय भाषण से सभी प्रभावित हुए। बाद में उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक नामक दल बनाया। उन्होंने अंग्रेजों द्वारा स्थापित ब्लैक हॉल स्मारक का विरोध किया। फलस्वरूप उन्हें जेल में डाल दिया गया। 1941 ईस्वी में उन्हें उन्होंने मौलवी का वेश धारण करके विदेश प्रस्थान किया। वे पेशावर होते हुए जर्मनी पहुंचे। उन्होंने वहां आज़ाद हिंद फौज का गठन किया और उन्होंने नारा दिया, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। सुभाष चंद्र बोस आजीवन स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करते रहे। सुभाष चंद्र आज भी अमर हैं। ये हो जाएगा प्रथम सर्ग। उसके बाद यहाँ से प्रारंभ हो जाता है द्वितीय सर्ग। इसमें क्या होगा, सुभाष चंद्र बोस जी ने पूरी तरह स्वयं को देश सेवा के लिए समर्पित कर दिया। सन 1921 में असहयोग आंदोलन के माध्यम से महात्मा गांधी के संपर्क में आए और कांग्रेस में सम्मिलित हो गए। उसी समय बंगाल के देशबंधु चितरंजन दास के नेतृत्व में स्वतंत्रता संग्राम की ज्योति जलाई गई। परिणाम स्वरूप उन्हें अनेकों बार जेल जाना पड़ा। वे कलकत्ता नगर महापालिका के अधिकारी भी रहे और निर्धारित वेतन से आधा वेतन लेकर पूरी निष्ठा और सेवा भाव से उन्होंने कार्य किया। इसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, तीसरा सर्ग प्रारंभ हो जाएगा। तीसरा सर्ग, यहाँ तीसरे सर्ग में क्या होगा, अठारह उन्नीस सौ अट्ठाईस, क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ अट्ठाईस में कांग्रेस के छियालीसवें अधिवेशन के अवसर पर स्वयं सेवक दल का नेतृत्व सुभाष चंद्र बोस संभाल रहे थे। उनकी संगठन शक्ति को देखकर सब पर जादू सा प्रभाव पड़ा। मंच से अध्यक्षीय भाषण देते हुए पंडित मोतीलाल नेहरू ने सुभाष की भूरी भूरी प्रशंसा की और उन्हें देश के नवयुवकों का आदर्श कहकर पुकारा। स्वतंत्रता सेनानियों के एक जुलूस का नेतृत्व करते हुए उन्हें पुलिस ने घायल कर दिया और जेल में डाल दिया। अलीपुर जेल से रिहा होने के बाद उन्होंने भारतीय जनमानस में पुनः स्वतंत्रता का अलख जगाया। परिणामतः उन्हें पुनः सिवनी जेल में डाल दिया गया। अस्वस्थ होने पर उन्हें जेल से छोड़ा गया। वे चिकित्सा हेतु यूरोप गए तो वहां भी स्वतंत्रता बाहर उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का प्रसार किया और उसके बाद यहाँ से प्रारंभ हो जाएगा चतुर्थ सर्ग का। अब इसमें आप क्या लिखेंगे? नजरबंदी के बाद सुभाष चंद्र बोस के घर पर शासन का कड़ा पहरा रहने लगा। वह देश के लिए विशेष विशेष रूप से चिंतित रहने लगे। अतः उन्होंने वहां से भागने की योजना बनाई और वह जाड़े की आधी रात को मुल्ला का वेश बनाकर विदेश चले गए। काबुल जाकर उत्तम चंद्र से मित्रता हुई। उन्होंने उन्हें बाहर निकालने में सहायता की। इसके बाद उन्होंने जापान जाकर आज़ाद हिंद फौज का नेतृत्व किया और जिसमें अनेक भारतीय युवकों ने भाग लिया। इसके बाद यहाँ से पंचम सर्ग प्रारंभ हो जाएगा। वह इसके बाद सिंगापुर गए, वहाँ रास बिहारी बोस ने उनका बहुत सम्मान किया। यहाँ पर सुभाष चंद्र जी ने नेहरू, गांधी और आज़ाद और सुभाष और बोस नामक चार ब्रिगेड बनाए, जिसमें सभी जातियों के सेनानी परस्पर प्रेम पूर्वक कार्य करते थे। वे सभी सैनिक ब्रिटिश राज्य को पराजित करने के लिए अति उत्साहित थे। इसके बाद यहाँ से छठवां सर्ग प्रारंभ हो जाएगा। सिंगापुर में सैनिकों को संबोधित करते हुए सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था, भारतीयों को आवाहन किया और कहा, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। सुभाष जी द्वारा प्रेरित किए जाने पर उनकी सेना अंग्रेजों से भिड़ गई और उसे पराजित करने लगी। भारत माता की जय, नेताजी की जय का उद्घोष करते हुए आज़ाद हिंद फौज निरंतर आगे बढ़ रही थी। 18 मार्च 1944 ईस्वी को यह सेना अंग्रेजों को पराजित करती हुई कोहिमा पहुंची। आज़ाद हिंद फौज ने मोराई टिड्डिम पर अधिकार कर लिया। अराकान पर भी तिरंगा झंडा फहरा दिया गया। इस प्रकार से विजय प्राप्त करते हुए उन्होंने 1945 ईस्वी में नव वर्ष को पूर्ण उत्साह के साथ और पूर्ण उत्साह और उत्सव के साथ मनाया। इसके बाद यहाँ से सातवां और अंतिम सर्ग प्रारंभ होगा। वर्मा पर पुनः दुश्मन का अधिकार हो गया। आज़ाद हिंद फौज को भी पराजय का मुख देखना पड़ा और अगस्त 1945 ईस्वी में अमेरिका ने हिरोशिमा तथा नागासा नागासाकी पर परमाणु बम गिराया, जिस कारण से बहुत से लोग मारे गए और कुछ विकलांग हो गए। जापान ने जनहित को देखते हुए हथियार डाल दिए। आज़ाद हिंद फौज के सैनिक व्याकुल होने लगे। यह देखकर सुभाष चंद्र बोस भी परेशान हो उठे थे। जनहित में उन्होंने भी आत्मसमर्पण करने का निश्चय किया तथा सैनिकों को पुनः उचित समय पर लड़ाई प्रारंभ करने का आश्वासन दिया। सुभाष चंद्र बोस जी ने सैनिकों से विदा ली तथा जहाज द्वारा टोक्यो के लिए प्रस्थान किया, जहां उन्होंने उन्हें जापान के प्रधानमंत्री हिरोहितो से भी मिलना था वहां पर। और रास्ते में ही दुर्भाग्यवश 18 अगस्त को उनका जहाज ताइहोक में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। जापानी रेडियो द्वारा यह दुखद समाचार प्रसारित किया गया कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस अब नहीं रहे। अचानक प्रसारित इस समाचार पर भारतीय स्तब्ध थे। यद्यपि आज हमारे बीच नेताजी नहीं है, किंतु उनकी अमर वाणी भारतीयों को अनंत काल तक प्रेरणा प्रदान करती रहेगी। यह खंडकाव्य का कथानक था जय सुभाष का। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा वीडियो कमेंट करिएगा और अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा, लाइक करना आपकी मर्जी पर है, लाइक कर दीजिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।